अस्सलाम वालेकुम, welcome back to the new video guys. M90 Pro के बाद जो है फाइनली M88 Plus market के अंदर आ गए हैं और ये एक ऐसे earbuds हैं जिनको M10 के साथ भी कंपेयर किया जा सकता है और ये आपको बल्कि उससे भी अच्छे फीचर जो है प्रोवाइड करते हैं। तो उसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो के एंड में मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी इस earbuds का शेयर करूंगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले कुछ बॉक्स की हाईलाइट्स की बात करते हैं। तो M88 Plus के अंदर आपको यहाँ पे ENC mode भी देखने को मिलेगा। 5.2 वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ आते हैं, मतलब इसकी कनेक्टिविटी बहुत ही फास्ट होने वाली है। बैक साइड पे यहाँ पे कुछ डिटेल्स वगैरह लिखी हुई है, अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। बाकी वीडियो के अंदर मैं सारी चीज़ें आपको जो है बताने वाला हूँ। सो गाइस यहाँ पे आप जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं हमें क्या क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कुछ एक्सेसरीज देखने को मिल जाएंगी, जिसमें एक डेटा केबल है, दो आपको एयर टिप्स के सेट देखने को मिल जाएंगे और एक मैनुअल, जिसको देख के आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बट आपको इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। सो गाइस यहाँ पे एक्सेसरीज के बाद सबसे पहले हमारी मेन डिवाइस की बात कर लेते हैं, जो कि है M88 Plus का केस। आफ्टर ऑल इसका जो लुक है वो बहुत ही अमेजिंग है और आपको सेम एज जो है m90 वाला ही यहाँ पे लुक देखने को मिलता है। बाकी जो फ्रंट का लुक है वो बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी और अमेजिंग है। फ्रंट पे यहाँ पे आपको डिज़ाइन देखने को मिल जाएगा। और गाइस यहाँ पे इस साइड पे आपको type c का पोर्ट देखने को मिलता है, जिससे आप इसके केस को चार्ज कर सकते हैं। और दूसरी साइड पे यहाँ पे आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिलेगा। और इसके अलावा गाइस यहाँ पे एक बहुत ही अमेजिंग चीज़ वो गाइस बैक साइड पे, और वो ये है कि यहाँ पे आपको तीन एक्स्ट्रा डेटा केबल्स देखने को मिल जाएंगी, जिसमें है android यहाँ पे अवेलेबल है, एक यहाँ पे आपको type c देखने को मिलेगी और यहाँ पे एक lightning pot भी आपको देखने को मिल जाएगा। और ये वाला फीचर गाइस किसी भी earbuds के अंदर अभी तक जो है नहीं दिया गया है। ये चीज़ जो है बहुत ही ज़्यादा कमाल की हो जाती है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा केबल नहीं है तो आप इनके ज़रिए से जो है चार्जिंग जो है ले सकते हैं। और गाइस आफ्टर ऑल इसके लुक की बात करें तो वो बहुत ही अमेजिंग है। फुली प्लास्टिक मटेरियल है। यहाँ पे जो नीचे की बॉडी है गाइस फुली मैट फिनिश आपको देखने को मिलेगी। फ्रंट जो है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी और अमेजिंग लुक आपको जो है प्रोवाइड करता है। इसको ओपन करते ही गाइस यहाँ पे आपको इनर लुक कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। राइट और लेफ्ट की यहाँ पे इंडिकेशन मिल जाएगी। यहाँ earbuds रखने की प्लेस है, इधर आपको चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाएंगे। बस यहाँ पे जो इसकी थिकनेस वो काफी ज्यादा रखी गई है m90 से, और इसका लुक जो है m90 से काफी ज्यादा सिमिलर है। इसके बाद इसके earbuds की बात करते हैं, बहुत ही अमेजिंग चीज। यहाँ पे फ्रंट पे आपको डिजाइन देखने को मिलेगा। फुली यहाँ पे लाइट ऑन हो जाती है जब ये चार्जिंग पे लगते हैं, जब आप इसको यूज करते हैं। लुक है इसका जो डिजाइन है वो फुल M10 जैसा ही है। बैक साइड पे आपको राइट और लेफ्ट की इंडिकेशन मिल जाएगी, चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाएंगे। बाकी बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक है। अब जल्दी से इसको जो है केस के अंदर लगाते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो है केस के अंदर दोनों को इंसर्ट कर लेते हैं और फिर इसको देखते हैं हमारे डिस्प्ले यहाँ पे चार्जिंग का कहाँ पे जो है शो होने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इनकी चार्जिंग जो है शुरू हो गई है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको जो है लाइट देखने को मिलेगी जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगती है। और गाइस इसका जो डिस्प्ले है वो आपको यहाँ पे शो होगा जो कि m90 की तरह ही है। यहाँ पे बी लाउड बी प्राउड लिखा हुआ है। दोनों साइड में यहाँ पे आपको जो है earbuds की चार्जिंग शो हो जाएगी ये चार्जिंग सेल जो है यहाँ पे जो है अप डाउन हो रहे हैं वो earbuds के हैं और मिडल में यहाँ पे जो है आपको केस की चार्जिंग शो होने वाली है। तो हमारे केस जो है 83% जो है चार्ज है। बाकी अदरवाइज यहाँ पे लुक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। बस यहाँ पे गाइज अगर इसके साइज़ की बात करें वो साइज़ थोड़ा सा जो है इसमें ज़्यादा रखा गया है। यहाँ पे जो इसकी थिकनेस भी बहुत रखी गई है। m90 से अगर इसके साइज़ की बात करें तो वो अगर लार्ज था तो यहाँ पे आपको साइज़ जो है एक्स्ट्रा लार्ज देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे वेट की बात करें तो वेट यहाँ पे आपको सिमिलर ही देखने को मिलेगा, वेट ज़्यादा नहीं है। लेकिन गाइज यहाँ पे क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लुक प्रोवाइड करती है। अब जल्दी से जो है इसका sound quality भी चेक करते हैं और दोनों earbuds को जो है मोबाइल के साथ कनेक्ट करके मैं आपको इसकी sound quality भी जो है चेक करवा देता हूँ। सो गाइस यहाँ पे अब जल्दी से जो है अपने earbuds को मोबाइल के साथ कनेक्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले दोनों earbuds को केस से बाहर निकाल लूँगा और उसके बाद जो है अपने मोबाइल का जो है ब्लूटूथ ऑन करूँगा। तो यहाँ पे भी आपने सबसे पहले यही करना है कि अपने earbuds को पहले बाहर निकालना है और बाद में अपने मोबाइल के ब्लूटूथ को ऑन करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं M88 Plus के नाम से यहाँ पे आपको जो है ईयरबड जो है शो होंगे, तो आप जल्दी से जो इसको पेयर कर लीजिएगा। तो बस यहाँ पे दोनों ईयरबड जो है कनेक्ट हो गए हैं। आप कोई म्यूजिक वगैरह लगाते हैं उसकी sound quality मैं आपको जो है चेक करवाता हूँ। यहाँ पे जो है मैंने एक म्यूजिक जो है यहाँ पे जो है जल्दी से प्ले कर लेते हैं और इसकी जो है साउंड जो है इसका वॉल्यूम जो है आपने सबसे पहले अपने मोबाइल का जो है फुल कर लेना है। तो यहाँ पे sound quality बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। अब मैं जो है माइक की तरफ दोनों earbuds को जो है लेके आता हूँ, फिर आपको जो है इसकी सही sound quality जो है पता चल जाएगी। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की आपको sound quality देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं कि इनको आप यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो ये मेरे जो है राइट वाला ईयरबड है, ये लेफ्ट है। अगर आपको अपने म्यूजिक को फॉरवर्ड करना है तो आप राइट वाले के ऊपर डबल टैप करेंगे तो म्यूजिक जो है फॉरवर्ड हो जाएगा। और अगर आपको जो है बैकवर्ड करना है तो लेफ्ट वाले के ऊपर आपको जो है डबल टैप करना होगा। और इसके अलावा गाइज अगर आपको अपने वॉल्यूम को जो है इंक्रीज़ करना है तो तीन दफ़ा टैप करना होगा, जिससे आपके मोबाइल का वॉल्यूम जो है इंक्रीज़ हो जाएगा। और अगर आपको डिक्रीज़ करना है मतलब कम करना है तो लेफ़्ट वाले के ऊपर आपको तीन दफ़ा टैप करना होगा फास्टली, तो ये जो है आपका वॉल्यूम जो है कम हो जाएगा। और इसके बाद गाइज यहाँ पे एक और चीज़ है कि अगर आपके पास कोई कॉल आती है और आप उसको जो है कट करना चाहते हैं तो जस्ट आप सिंपली अगर टू सेकेंड तक होल्ड करके रखेंगे अपने earbuds के ऊपर तो कॉल जो है कट हो जाएगी। और अगर आपके पास कोई कॉल आती है आपको उसे उठाना है तो वन टैप अगर करेंगे तो कॉल आप जो है अटेंड कर लेंगे, अगेन वन टैप पे जो है कॉल कट हो जाएगी। और अगर आपको अपने मोबाइल का गूगल असिस्टेंट ऑन करना है तो आपको उसके लिए भी जो है टू सेकंड तक होल्ड करके रखना पड़ेगा, तो उससे गूगल असिस्टेंट जो है आपके मोबाइल का जो है ऑन हो जाएगा। तो आप जैसे देख सकते हैं, अगर आप उसको ऑफ करना है तो आपको अगेन टू सेकेंड तक जो है टैप करके रखना होगा। सो गाइस अब यहाँ पे बात करते हैं earbuds की स्पेसिफिकेशन की, जो कि बहुत ही अमेजिंग है।
तो यहाँ पे अगर सबसे पहले इनकी connectivity की बात करें तो इनके अंदर आपको 5.2 की वायरलेस connectivity देखने को मिल जाती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। और इसके अलावा यहाँ पे आपको ENC mode भी देखने को मिलता है, जिससे आपकी कॉलिंग क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा इनहेंस हो जाती है। मतलब अगर आपके इन्वायरमेंट में काफ़ी ज़्यादा नॉइस है तो अगर आप जिसको कॉल करते हैं तो उसको बिल्कुल भी आपके इन्वायरमेंट की नॉइस जो है सुनाई नहीं देगी। गाइस यहाँ पे अगर इसके battery backup की बात करें तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। केस के अंदर आपको जो है बारह सौ की battery दी गई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। और गाइस इसके अलावा earbuds के अंदर आपको 40 mAh की जो है battery देखने को मिल जाएगी, जिससे आपको जो है फोर टू फाइव आवर जो है ये earbuds जो है सिर्फ बैकअप जो है प्रोवाइड करने वाले हैं। जो केस है वो आपके earbuds को easily three to four time जो है चार्ज कर सकता है और आपको बहुत ही अच्छा बैकअप यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे क्लेम ये कर रहे हैं कि आपको डेढ़ सौ आवर्स का जो है बैकअप देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको फिर भी जो है दो से तीन दिन का अगर आप जो है काफ़ी ज़्यादा जो है इसको यूज़ करते हैं तो आपको आराम से जो है दो से तीन दिन का यहाँ पे बैकअप देखने को इसमें मिल जाएगा। और गाइस जो earbuds की रेंज है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे आपको जो है दस से पंद्रह मीटर की रेंज देखने को मिल जाएगी, तो रेंज के हिसाब से भी आपको काफ़ी अच्छी जो है क्वालिटी इसमें देखने को मिलेगी। सो गाइस मैंने इन earbuds को यूज़ किया और इन earbuds के साथ मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सो गाइस यहाँ पे sound quality जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब यहाँ पे जो है बेस बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है, एक अच्छा आपको बेस देखने को मिलता है, अच्छा साउंड देखने को मिलता है। गेमिंग क्वालिटी की बात करें तो वो भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। मतलब यहाँ पे जो आपकी गेमिंग है वो काफ़ी ज़्यादा मतलब हाई लेटेंसी इसमें देखने को नहीं मिलती। पबजी या फ्री फायर खेल रहे हैं तो आपको वन सेकंड की यहाँ पे लेटेंसी देखने को मिलेगी अगर आप कोई फायर वगैरह करते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा नहीं है। गेमिंग में कोई प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। और इसके अलावा यहाँ पे अगर कॉलिंग क्वालिटी की बात करें तो वो आपको same to same M ten वाली ही देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेटर नहीं है, मतलब नॉर्मल ही है। तो गाइस ये मेरे कुछ रिव्यूज़ थे जो कि मैंने आपके साथ शेयर करे। बाकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, लुक भी बहुत ही ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है। तो गाइस अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं इंडिया से तो आपको ये इंडिया में जो है फ्लिपकार्ट या मीशो से आराम से जो है नौ सौ से हज़ार तक की रेंज में देखने को मिल जाएंगे। और अगर आप जो है इनको पाकिस्तान से बाय करने वाले हैं तो पाकिस्तान से आपको आराम से अट्ठारह सौ से दो हज़ार या बाईस सौ की रेंज में भी देखने को ये मिल सकते हैं। कोई सिर्फ और सिर्फ जो है दो हज़ार के देखने को मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको नंबर मिल जाएगा, वहां से आप जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगी है क्वालिटी। लुक वाइज इसकी बात करें तो m90 का लुक ये प्रोवाइड करता है और यहाँ पे earbud जो है आपको m10 जैसे देखने को मिलेंगे। बाकी स्पेसिफिकेशन भी यहाँ पे आपको सारी m10 वाली ही देखने को मिलती हैं। बस यहाँ पे एक्स्ट्रा तीन data cables आपको देखने को मिलती हैं जो कि किसी भी earbuds के अंदर आज तक जो है नहीं दी गई हैं। सो गाइस ये थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाजमी से लाइक कर लेना। और आपका कोई भी क्वेश्चन है M88 Plus के बारे में तो गाइस मुझे कमेंट कर देना, उसका जो है मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। और गाइस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस तरह का कंटेंट आपको इस चैनल पर देखने को मिलता रहता है। तो चलो गाइस मिलते हैं फिर किसी और नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम।